वेलकम एवरीवन, मैं हूँ प्रतीक्षा। गाइस, कैसा हो कि जब आपको पता चले कि एक पेरेंट्स अपने बच्चों से बिल्कुल प्यार नहीं करते तो उन बच्चों को अपने पेरेंट्स के लिए कैसा लगेगा? क्या आज तक इससे पहले हमने ऐसी मूवी देखी है? तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए आज हम एक ऐसे बच्चों के पास चलने वाले हैं जो सोचते हैं कि काश वो ऑर्फन हो जाएं। मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक कैट दिखाई जाती है जो कि मूवी को नरेट करती है कि यहाँ पे जो पहले ओनर रहते थे वो सारे के सारे मूछे रखा करते थे और उसके बाद यहाँ पे एक हस्बैंड वाइफ आए। विलॉयस फैमिली का ये कपल एक दूसरे से काफी ज्यादा प्यार करता था। प्यार करना अच्छी बात है, लेकिन इस चक्कर में वो अपने बेटे को भूल गए। उनके सबसे बड़े बेटे का नाम टिम था। टाइम थोड़ा आगे बढ़ जाता है जहाँ दिखाया जाता है कि टिम की अब तीन बहनें हैं। टिम से छोटी बहन का नाम हेल्सा और उससे दो छोटी बहनें ट्विंस थी। टिम के पेरेंट्स इतने बुरे थे कि वो बच्चों से प्यार करते तो नहीं थे, लेकिन इसी के साथ में वो बच्चों को खाना भी नहीं देते थे। एक दिन जेन को बहुत ज्यादा भूख लगती है तो दूसरी बहन बताती है हेल्सा को कि तुम्हें शायद चोरी करनी चाहिए। तब टिम कहता है कि नहीं, हमें चोरी नहीं करनी चाहिए, मैं जाके अपने पेरेंट्स से बात करता हूँ। जिसके बाद टिम अपने पेरेंट्स के पास आता है बात करने के लिए, लेकिन टिम के पेरेंट्स उल्टा टिम को ही डांटने लगते हैं कि वो अपने बच्चों को खाना नहीं देंगे। इतनी ही देर में पीछे से हेल्सा आ जाती है जो कि अपने पेरेंट्स का खाना चुरा के खाने ही वाली थी कि तभी उनकी मॉम देख लेती है। उसके माँ बाप को लगता है कि इन सारी चीज का जिम्मेदार टिम है और उसी ने ही अपने भाई बहनों को भड़काया होगा। इसी के कारण सजा देने के लिए वो टिम को एक काल कोठरी में डाल देते हैं। टिम को हर बार किसी गलती करने पे, जबकि उसकी गलती होती भी नहीं थी, उसे काल कोठरी में डाल दिया जाता था। अंदर जाने के बाद उसे एक बुक मिलती है जहाँ पे उसके सारे एंसेस्टर्स के बारे में लिखा हुआ था। उस बुक में ये लिखा था कि उसके सारे एंसेस्टर्स एक साथ में खुशी खुशी रहा करते थे अपने बच्चों के साथ में। टिम को अपनी बहनों के लिए बहुत बुरा लगता है, इसी के कारण वो कहता है कि अब से वो अपने बहनों को भूखा नहीं रहने देगा, बाहर निकलेगा और सब कुछ बदल देगा। एक रात बहुत तेज बारिश आ रही थी और हेल्सा को पता चलता है कि उसके गेट के बाहर एक बॉक्स रखा गया है। जेन उस बॉक्स को देखने के लिए बड़ी एक्साइटेड थी। वो बाहर जाती है और बॉक्स को खोल देती है जिसके अंदर उसे एक बेबी दिखाई देता है। टिम कहता है कि हम पहले ही बहुत मुसीबत के अंदर है, इसी के कारण वो जेन को कहता है कि तुम्हें इसे वापस से भेज देना चाहिए, अगर हमारे पेरेंट्स ने इसे देखा तो वो और ज्यादा गुस्सा करेंगे। जेन और टिम के बीच में झगड़ा होने लगता है। इतनी ही देर में वो छोटा सा बच्चा भाग के सीधा इनके पेरेंट्स के कमरे में पहुंच जाता है। वहाँ जाके बच्चा मस्ती करता है और जितनी भी चीजें रखी थी यानी कि ऊन के गोले उन सबको जलाने लगता है। ये चीज देख के टिम के पेरेंट्स काफी ज्यादा भड़क जाते हैं। टिम भी आता है और उस बच्चे को रोकने की कोशिश करता है और अब टिम के पेरेंट्स उस बच्चे को पकड़ लेते हैं और इसी के साथ में टिम और उसकी बहनों को भी घर से बाहर निकाल देते हैं। टिम के फादर बताते हैं कि जब तक तुम इस बच्चे को छोड़ के नहीं आते जहाँ से आया है तब तक तुम लोग इस घर के अंदर नहीं आ सकते। जेन बहुत समझाने की कोशिश करती है कि उसने एक गलती नहीं करी है और न ही वो जानती है कि बच्चा किसका है, लेकिन फिर भी अब जब घर से निकाल दिया गया था तो वो सोचने लगती है कि आखिर इस बच्चे को कहाँ छोड़ा जाए। ये सारे बच्चे एक रेनबो का पीछा करने लगते हैं और जहाँ पे ये रेनबो खत्म होगा वहीं पे ये बच्चे इस छोटे से बच्चे को छोड़ देंगे। ये रेनबो एक कैंडी शॉप पे खत्म होता है जहाँ का ओनर एक कमांडर था। कमांडर काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट थे, इसी के कारण वो बेबी को छोटे से बॉक्स के अंदर डाल के उसके ऊपर नाम लिख के वहीं पे छोड़ देते हैं। बच्चे देखते हैं कि कमांडर ने दरवाजा खोला है और उसने बच्चे को अंदर ले लिया है।
जेन बताती है कि काश अगर हमारे साथ में भी ऐसा ही होता तो हमें कोई दूसरी फैमिली अडॉप्ट कर लेती। इसी समय टिम को समझ में आता है कि जेन ने जो भी कहा है वो गलत नहीं कहा है। इसी के कारण उसके सामने एक ट्रेवल एजेंसी थी और उसे आइडिया आने लगता है। वो ट्रेवल एजेंसी के अंदर जाता है और सोचता है कि वो अपने पेरेंट्स को एक ऐसी जगह पे भेज देगा जहाँ से वो कभी लौट के नहीं आ पाएंगे और ये सारे बच्चे ऑर्फन हो जाएंगे, जिसके बाद इन्हें कोई फैमिली अडॉप्ट कर लेगी। अब ये सारे बच्चे प्लान बना के एक वर्ल्ड टूर की बुक निकालते हैं और उसे कैसे तैसे करके अपने पेरेंट्स के पास भेज देते हैं। टिम के पेरेंट्स के पास में भी यही बुक आती है। ये धीरे धीरे करके इन्हें पढ़ने लगते हैं और काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और सबसे ज्यादा खुशी तो इन्हें तब मिलती है जब इसमें लिखा था कि इसमें बच्चे अलाउड नहीं है। लेकिन टिम के पेरेंट्स को ये बात पता थी कि अगर ये लोग यहाँ पे बच्चों को छोड़ के चले गए तो बच्चे इस पूरे घर को खराब कर देंगे। तब टिम की माँ एल्सा बताती है कि हम लोग एक बेबी सिटर को रख सकते हैं जो कि कम दामों में हमें मिल जाएगी और वो बच्चों का और घर का ध्यान भी रख लेगी। जिसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग टिम के पेरेंट्स सारा सामान लेके अपने टूर के लिए निकल जाते हैं। बच्चों ने पहली बार इतनी आजादी महसूस करी थी। अब वो पूरे घर के अंदर डांस करने लगते हैं, उछल कूद करने लगते हैं और सबसे पहले तो बहुत सारा खाना खाते हैं क्योंकि उन्होंने बहुत दिनों बाद खाना खाया था। कुछ ही देर बाद में यहाँ बेबी सिटर की एंट्री होती है जिसका नाम लिंडा था। पहले तो ये बच्चे लिंडा को बिल्कुल पसंद नहीं करते, लेकिन देखते ही देखते लिंडा की दोस्ती सबसे होने लग जाती है। जेन से लिंडा की अच्छी खासी फ्रेंडशिप हो चुकी थी और ये चीज टिम को अच्छी नहीं लग रही थी। जिसके बाद जो दोनों ट्विन सिस्टर थी वो टिम के साथ मिलकर प्लान बनाती है कि वो लोग मिलकर लिंडा को बाहर फेंक देंगे, लेकिन लिंडा की भी दोस्ती इन ट्विन सिस्टर से हो जाती है। इसी के कारण लिंडा को बाहर फेंकने का प्लान भी ड्रॉप हो जाता है। और अब टिम बिल्कुल अकेला था क्योंकि बाकी तीनों सिस्टर तो लिंडा के साथ में फ्रेंडली हो चुकी थी। लिंडा टिम के पास जाती है और उससे भी अच्छा बिहेव करती है, लेकिन टिम को लगता है कि ये सब लिंडा झूठ मूठ का नाटक कर रही है, बल्कि वो ऐसी नहीं है। लिंडा उसे खाना बना के खिलाती है, लेकिन टिम उल्टा वो उसी के मुंह पे फेंक देता है। अब लिंडा को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, इसी के कारण वो टिम को सजा देने के लिए उसे काल कोठरी तक ले आती है। लेकिन अंदर आने के बाद लिंडा को फील होता है कि ये जगह बहुत खतरनाक है और इतनी छोटी सी बात के लिए मैं बच्चों को सजा नहीं दे सकती। तब हैना बताती है कि हमारे पेरेंट्स तो ऐसा ही करते हैं, अगर हम कोई भी गलती करते थे तो वो हमें यहीं भेज दिया करते थे। जिसके बाद लिंडा को अब उस नए बेबी के बारे में भी बताया जाता है, जिसके बाद लिंडा बच्चों के साथ में सीधा कमांडर के पास पहुंच जाती है उसी बेबी को वापस लेने के लिए। तब कमांडर मना कर देता है कि उसके पास बेबी नहीं है। तब लिंडा उस कमांडर को समझाती है कि ये बेबी सिर्फ और सिर्फ कैंडी खा के जिंदा नहीं रह सकता, बल्कि इसे खाना खाने की जरूरत होगी। तभी लिंडा उसके लिए खाना बनाती है और तभी वो बेबी खाना खाने लग जाता है। ये चीज देख के तो कमांडर भी बड़ा खुश हो जाता है कि आखिरकार ये बच्चा खाना खाने लगा है। दूसरी तरफ हमें टिम के पेरेंट्स दिखाए जाते हैं जो कि खतरनाक से खतरनाक वर्ल्ड टूर कंटिन्यूअसली कर रहे थे और उसके बावजूद भी जिंदा थे, लेकिन कुछ दिनों बाद में इनके पास पैसे खत्म हो जाते हैं। वर्ल्ड टूर का गाइड बताता है कि अगर आपको इस ट्रिप को कंटिन्यू रखना है तो आपको और पैसों की जरूरत लगेगी, तो क्यों ना आप अपना घर बेच दीजिए। टिम के पेरेंट्स को ये बात पसंद आती है और वो अपने घर को सेल पे लगा देते हैं। दूसरी तरफ हमें पता चलता है कि लिंडा के साथ सारे बच्चे बहुत खुश हैं। टिम के पेरेंट्स फोन करके बताते हैं लिंडा को कि वो लोग घर को सेल कर रहे हैं, तो लिंडा बताती है कि कोई बात नहीं, मैं बच्चों का ध्यान रख लूंगी। बच्चों ने भी चोरी छुपे ये बात सुन ली थी और उन्हें लगता है कि लिंडा इन्हें धोखा देने वाली है। इसी के कारण टिम रात होने पे ही ऑर्फनेज सेंटर के अंदर कॉल कर देता है कि यहाँ पे एक बेबी सिटर है जो कि उन्हें बहुत परेशान कर रही है। अगले दिन तो यहाँ पे घर के सेल होने से बहुत सारे लोग आ जाते हैं, लेकिन टिम और उसकी बहनों ने मिलकर प्लान बनाया था कि यहाँ पे जो भी मकान खरीदने आएगा ये सब मिलके उन्हें डरा देंगे ताकि कोई भी मकान खरीद ही ना सके। यहाँ पे एक बहुत ही प्यारी फैमिली आती है जो कि बहुत अच्छे से रहती थी। वो डर भी नहीं रहे थे, लेकिन अंदर आने के बाद उन्हें ऊपर एक बहुत बड़ी चुड़ैल दिखाई देती है, जिसके कारण वो भी डर के भागने लग जाते हैं। टिम और उसकी बहनें सोचती है कि ऐसा तो हमने नहीं किया था, तो फिर आखिर ऐसा किसने किया? पता चलता है कि ये सब कुछ तो लिंडा ने किया था, क्योंकि वो भी नहीं चाहती थी कि ये घर बिक जाए। इसी समय टिम बताता है लिंडा को कि मैंने एक गलती कर दी है। असल के अंदर उसने जो ऑर्फनेज सेंटर को कॉल किया था, इसी के कारण वहाँ पे ऑर्फनेज सेंटर से काफी सारे ऑफिसर्स आ जाते हैं बच्चों को लेने के लिए। लिंडा खुद भी एक ऑर्फन लड़की थी, इसी के कारण ऑर्फनेज सेंटर वाले लिंडा को पहले से जानते थे। लिंडा मना करती है कि वो इन बच्चों को अपने साथ रख सकती है, लेकिन ऑर्फनेज सेंटर वाले बच्चों को नहीं छोड़ते और अपने साथ में ले जाते हैं। पता चलता है कि कुछ ही टाइम के अंदर टिम, जेन और दोनों ट्विंस लड़कियों को अडॉप्ट कर लिया गया था, लेकिन टिम जिस भी फैमिली के पास जाता हमेशा वहाँ से भाग के आ जाता था और हर बार ऑर्फनेज सेंटर वाले उसे पकड़ के अपने पास ले आते थे। एक दिन लिंडा जब बच्चों को ढूंढ ही रही थी तभी उसे टिम की कैप दिखाई देती है और इसी के साथ में वो कैट भी मिलती है जो कि इस फैमिली के साथ में हमेशा रहा करती थी। लिंडा ने अब टिम को बचाने के बारे में सोच लिया था, इसी के कारण वो ऑर्फनेज सेंटर के जेल में पहुंच जाती है जहाँ पे वो टिम से मिलती है। लेकिन टिम को लगता है कि उसने लिंडा के साथ में बहुत गलत किया। लिंडा हमेशा से उसकी हेल्प करना चाहती थी, लेकिन उसने उसे धोखा दिया, इसी के कारण उसे सजा मिल रही है और वो यहीं पे रहना चाहता है। लिंडा कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, मैंने तुम्हें माफ किया और अब हम सब साथ रहेंगे। लिंडा ऑलमोस्ट टिम को बाहर लेके जाने ही वाली थी कि तभी ऑर्फनेज सेंटर वाले लोग यहाँ पे पहुंच जाते हैं, जो कि कंटिन्यूअसली लिंडा का पीछा करने लगते हैं। लिंडा कैसे तैसे गाड़ी भगा के वहाँ से टिम को बाहर ले जाती है, जिसके बाद टिम सीधा जेन के पास जाता है। लेकिन असल के अंदर जेन टिम से नाराज थी। जेन कहती है कि अगर हम यहाँ से निकल भी गए तो भी ऑर्फनेज सेंटर वाले हमें यहाँ से ले जाएंगे। तब टिम कहता है कि अगर हमारे पेरेंट्स जिंदा है तो फिर आखिर हमें ऑर्फनेज सेंटर वाले क्यों लेके जाएंगे, तो सबसे पहले हमें उन्हें ही ढूंढना होगा। जिसके बाद में दोनों ट्विंस बच्चियां कहती है कि हो सकता है कि हमारे पेरेंट्स मर गए हों, लेकिन टिम कहता है कि एक बार हमें उन्हें जरूर ढूंढना चाहिए, शायद वो बर्फीले पहाड़ों में हो क्योंकि वही उनका लास्ट डेस्टिनेशन था। दूसरी तरफ हमें टिम के पेरेंट्स दिखाए जाते हैं जो कि पहाड़ों पे स्केटिंग करने के लिए जाने वाले थे। टिम की माँ अपने साथ में अपना ऊन लेके जाती है और वही ऊन का बॉल नीचे गिर जाता है। ऊपर जाने के बाद इतनी ज्यादा ठंड होती है कि वो लोग जमना शुरू कर देते हैं। ऊपर से इनके पास कोई मदद भी नहीं थी। इन्हें लगता है कि शायद यही इनका आखिरी दिन है और ये यहाँ पे मर जाएंगे। दूसरी तरफ लिंडा बच्चों के साथ में कमांडर के पास पहुंचती है और कहती है कि इन बच्चों को इनके पेरेंट्स को ढूंढना है तो आप मदद करिए। कमांडर के पास एक बहुत बड़ा शिप था, इसी के कारण वो बच्चों को दे देता है। टिम को पता चलता है कि लिंडा कमांडर के साथ में बहुत खुश है और इसी के साथ में वो छोटा सा बेबी भी इनके साथ में खुश है। टिम को लगता है कि काश ऐसी ही फैमिली हमारी भी होती, शायद इस फैमिली को खुश रहने देना चाहिए। इसी के कारण वो अपनी तीनों बहनों के साथ में अपने पेरेंट्स को ढूंढने के लिए अकेला ही चला जाता है। उन्हें उनका गोला दिखाई देता है और इन्हें पता चलता है कि इनके पेरेंट्स भी यहीं होंगे। बर्फीली पहाड़ी तक ये सारे बच्चे पहुंच जाते हैं, जहाँ पे जेन को अपने पेरेंट्स की आवाज सुनाई देती है। बर्फ को इतना सारा खोदने के बाद इन्हें अपने पेरेंट्स मिल जाते हैं, लेकिन इनके पेरेंट्स इतने ज्यादा सेल्फिश थे कि बाहर निकलते ही वो बोलते हैं कि उन्हें अपने बच्चों की जरूरत नहीं है, जबकि इनके बच्चों ने ही इन दोनों की जान बचाई थी। और इसी के साथ में वो इन बच्चों को यहाँ पे मरने के लिए छोड़ देते हैं और इनके साथ जो जहाज था वो भी अपने साथ ले जाते हैं। टिम के पेरेंट्स को जहाज चलाना आता नहीं था, इसी के कारण वो एक ऊंची सी चोटी पे जाके अटक जाते हैं। टिम भी अब यहाँ पे अटक चुका था क्योंकि यहाँ पे बहुत ठंड थी और वो इन बच्चों को वापस आखिर बिना पैराशूट के कैसे लेके जा सकता था। उसे लगता है कि आज उसके भाई बहनों का ये आखिरी दिन है, इसी के कारण वो सबको गले से लगा लेता है। ये बच्चे ऑलमोस्ट बर्फ के अंदर कवर हो ही चुके थे और तभी पता चलता है कि यहाँ पे कमांडर और लिंडा इनकी जान बचाने के लिए आए हैं। कमांडर और लिंडा ने इन बच्चों को अपनी फैमिली बना लिया था। कमांडर अब इस पूरी फैमिली को अपनी फैमिली बना के अपने ऊपर बैठा के पैराशूट बना के निकल जाता है। कमांडर ने इन सारे बच्चों को अडॉप्ट कर लिया था और अब ये सारे बच्चे भी कैंडी शॉप के अंदर ही रहते थे। दूसरी तरफ टिम के पेरेंट्स दिखाए जाते हैं जो कि क्रैश होने के कारण पानी में थे और उन्हें उनकी गलती की सजा मिल गई थी क्योंकि उन्हें एक वेल मछली ने खा लिया था। इसी के साथ गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।